नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं ALKA SARDA चैनल और मैं हूँ आपकी दोस्त ALKA SARDA। हाजिर हूँ आपके सामने एक और कहानी लेकर, जिसका शीर्षक है सबसे बड़ा दान। तो दोस्तों, हम अपने जीवन में कई प्रकार के दान करते हैं, लेकिन दान देने का अर्थ कुछ देना ही नहीं होता। सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण यह है कि जब आप किसी को कुछ दे रहे हैं तो आपके अंदर क्या चल रहा है। अगर आपके अंदर शांति और करुणा है तो आपका दान सफल है, और अगर आप ये सोच रहे हैं कि मैंने उसे कुछ दिया है तो आपका दान व्यर्थ है। आज मैं आपको भगवान बुद्ध की एक ऐसी कहानी सुनाने वाली हूँ जिससे आप इसका अर्थ अच्छी तरह से समझ पाएंगे। इसीलिए इस कहानी को अंत तक जरूर पढ़ें और देखें। तो आइए सुनते हैं। कई दिनों तक मगध में ठहरने के बाद गौतम बुद्ध मगध की राजधानी से प्रस्थान कर रहे थे। जब इस बात का पता सभी को चला तो वहां के राजा और बड़े-बड़े सेठ सभी गौतम बुद्ध के पास आए। वे सभी लोग बुद्ध के लिए बड़े-बड़े उपहार भेंट करने के लिए लाए। उन सभी के अंदर ये लालसा जागी हुई थी कि बुद्ध उनके उपहार से ज़्यादा प्रसन्न होंगे। हर कोई अपने उपहार को सर्वश्रेष्ठ समझ रहा था। उसमें से जब भी कोई व्यक्ति दान देने के लिए बुद्ध की तरफ आगे बढ़ता, बुद्ध दूर से ही हाथ हिलाकर उसे स्वीकार करके आगे बढ़ा देते। बुद्ध ये बर्ताव सभी लोगों के साथ कर रहे थे। तभी उसी भीड़ में से एक वृद्ध महिला आकर बुद्ध के सामने खड़ी हो गई और बुद्ध को प्रणाम करते हुए कहने लगी, मैं भी आपके लिए कुछ लाई हूँ और मैं आपको देना चाहती हूँ, परंतु मैं बहुत गरीब हूँ। आज बगीचे में मुझे ये आम मिले, मैं इसे आधा खा चुकी थी, तभी मुझे आपके प्रस्थान की सूचना मिली और मैं आपके दर्शन के लिए यहाँ चली आई। मेरे पास खाए हुए आम के सिवाय आपको देने के लिए कुछ भी नहीं है। क्या आप मेरी इस भेंट को भेंट को स्वीकार करेंगे? बुद्ध अपने आसन से उठे और उस बुद्ध वृद्ध महिला के पास जाकर और अपनी झोली फैलाकर उस आधे आम की भेंट को बड़े ही प्रेम पूर्वक उन्होंने स्वीकार किया। यह दृश्य देखकर वहां के राजा और बड़े-बड़े सेठ आश्चर्य में पड़ गए। वहां के राजा महाराज बिंदुसार से रहा नहीं गया और वह बुद्ध से कहने लगे, भगवान, एक से एक महंगे और बहुमूल्य उपहार तो केवल आपने हाथ हिलाकर ही स्वीकार कर लिए, परंतु इस बुद्ध बुढ़िया के झूठे आम में आपको ऐसा क्या विशेषता दिखी जो आपको अपना आसन छोड़ना पड़ा? बुद्ध मुस्कुराए और महाराज बिंदुसार को समझाते हुए कहने लगे, इस बुढ़िया ने मुझे अपने जीवन की समस्त पूंजी दे दी। आप लोग ने मुझे जो भी उपहार दिया वो तो आपकी संपत्ति में से छोटा सा अंश मात्र है। अपने दान आपने दान तो दिया, लेकिन दान देने का अहंकार अभी भी आपके अंदर से गया नहीं है। इस बुढ़िया ने मेरे प्रति अपने प्रेम और श्रद्धा को दिखाते हुए अपना सब कुछ मुझ पर समर्पित कर दिया। फिर भी इसके मुँह से पर असीम शक्ति और मैंने भी इसके मुँह पर असीम शांति और करुणा देखी है। फिर बुद्ध राजा बिंदुसार को बताने लगे, सच्चे मन से दिया हुआ दान ही सच्चा दान होता है। उन सभी धनी लोगों को अपनी गलती का एहसास हुआ और सभी ने गौतम बुद्ध से क्षमा मांगी। तो दोस्तों, ये थी आज की कहानी। अगर आपको पसंद आई हो तो आप प्लीज़ शेयर करिएगा और प्रेरणा से भरी अनमोल सीख देने वाली कहानियों को सुनने के लिए ALKA SARDA चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन पर क्लिक कर दें। आज आ, अपनी आपने अपना कीमती समय मुझे दिया है, इसके लिए मैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ। Thank you friends.